तो स्वागत है आप सभी को gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट वीडियो में। और फाइनली Bihar Board ने ऑफिशियल साइंस का मॉडल पेपर जारी कर दिया है और उस मॉडल पेपर से मैं साइंस का सीरीज लेकर के आया हूं जो आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि official model paper जब Bihar Board जारी करता है ना तो सभी स्टूडेंट को ये लगता है कि शायद इसमें से क्वेश्चन नहीं आएगा, but there is nothing as such, इसमें से लगभग क्वेश्चन देखने को मिल ही जाता है। इसलिए मैं इसको ज़रूरी समझते हुए official model paper का सॉल्यूशन लेकर के आ गया हूँ। तो चलिए बिना देर के हम लोग क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। इसमें पूरे अस्सी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को अगर हम लोग कर लेते हैं तो इसमें से चार पाँच दस क्वेश्चन जरूर आपको बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन देख लीजिए। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास क्या कहलाता है। क्वेश्चन को थोड़ा समझिएगा। गोलीय दर्पण यानी कि ये गोलीय दर्पण है, ठीक है ना। इसका परावर्तक पृष्ठ कौन हो जाएगा, ये ऊपर वाला भाग हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये परावर्तक पृष्ठ ऊपर वाला भाग हो जाएगा। इसके वृत्ताकार सीमा रेखा, ठीक है ना, अगर ये वृत्ताकार सीमा रेखा यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक की अगर सीमा रेखा की बात करें तो ये और ये, ये दोनों का अगर इस तरीके से लेकर आ जाए तो ये क्या कहलाएगा, द्वारक कहलाएगा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। यहाँ पर ऑप्शन डी आंसर सही हो जाएगा। अब बात करते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या कह रहा है, थोड़ा सा मैं इसको नीचे कर लूँ। हाँ, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न में से किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है। तो ध्यान रखिएगा कि दायां तरफ धनात्मक काउंट किया जाता है और बायां तरफ ऋणात्मक। तो यहाँ अगर अवतल दर्पण बना दे रहे हैं तो यहाँ देखिए ये हो गया आपका राइट और ये होगा लेफ्ट। तो यहाँ ध्रुव से बाईं ओर की दूरी जो भी काउंट किया जाता है वो ऋणात्मक होता है और दाईं ओर की दूरी यानी ध्रुव से दाईं ओर की दूरी क्या किया जाता है, प्लस में काउंट किया जाता है। तो यहाँ आप देख लीजिए क्या बोल रहा है, किस दर्पण की फोकस दूरी। तो यहाँ अवतल में तो इधर की जितनी भी दूरी होगी वो क्या होगा, ऋणात्मक होगी, और इधर जितना भी होगा वो क्या होगा, धनात्मक होगा। तो यहाँ पर क्या कह रहा है, कह रहे हैं कि किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होगी, तो उत्तल दर्पण की होगी, क्योंकि यहाँ पर इधर जो है ना, इधर फोकस नहीं बल्कि यहाँ पर आ, क्या बोलते हैं, सॉरी, यहाँ पर फोकस बन रहा है और यहाँ पर ध्रुव बन रहा है। तो यहाँ पर अगर दाईं ओर अगर आप जाते हैं तो यहाँ पर क्या मिलेगा, प्लस मिलेगा, इसलिए प्लस क्या हो जाएगा, धनात्मक हो जाएगा, और धनात्मक उत्तल दर्पण में देखने को मिल रहा है। अब चलिए बिना देर के हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, किस वर्ण का तरंगदैर्ध्य सबसे बड़ा है यानी सबसे अधिक है। तो लाल का सबसे अधिक होगा और सबसे कम किसका होगा, बैंगनी का। याद रखिएगा कि सबसे ज़्यादा लाल का होता है और सबसे कम बैंगनी का होता है, ये जरूर याद रखिएगा। यानी अगर इसमें अगर आपको बोर्ड मॉडल जो official model paper है इसमें अगर पूछ दिया कि किस वर्ण का तरंगदैर्ध्य सबसे बड़ा होता है यानी सबसे अधिक होता है, तो हो सकता है कि आपको एग्जाम में इसका अपोजिट जा करके पूछ ले कि सबसे कम किसका होता है, तो आप बैंगनी चुनिएगा, ठीक है ना। अब चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिएगा, किस वस्तु का प्रतिबिंब आँख सॉरी किसी वस्तु का प्रतिबिंब आँख के किस भाग पर पड़ता है। तो जाहिर सी बात है कि वो रेटिना पर पड़ता है, ठीक है ना। और पुतली क्या करता है बताइए, पुतली क्या करता है, प्रकाश को समायोजित करके लेंस तक भेजता है। और कॉर्निया क्या है? प्रकाश पर आने वाली प्रकाश को ये समायोजित करता है। और यहाँ आइरिस परितारिका क्या है? देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मैं इसको बढ़िया से समझा दूँ ताकि इससे रिगार्डिंग कहीं हो सकता है कि अगर आपसे ऑब्जेक्टिव पूछ दे तो मज़ा आ जाए। देखिए पहला बात कि ये रेटिना है, ये पर्दा है, और यहाँ पर हमारे आँख का ये उत्तल लेंस है, ठीक है ना। पूछ देगा कि आँख में कौन सा लेंस लगा रहता है, तो आप बताएंगे उत्तल लेंस। अब देखिए होता क्या है ना कि छोटा सा जो बिंदिया दिखाई देती है ना उसको पुतली कहते हैं, और इसके जो गोल वाला भाग होता है ना जो तीन कलर में होता है, कितने कलर में होता है? तीन कलर में, तीन रंग में होता है, ब्लू, ब्लैक और ब्राउन, यानी कि बी क्यू फार्मूला याद रखिएगा, ठीक है ना। ब्लैक, ब्लू और ब्राउन, ये तीन रंगों में आंखों का रंग पाया जाता है। अब यहाँ पर क्या है ना कि ये जो पुतली होता है ना, पुतली ये परका, आने वाली प्रकाश को लेंस तक भेजता है, लेकिन ये परितारिका क्या करता है, प्रकाश को समायोजित करता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जाहिर सी बात है कि जो यहाँ पर लेंस है और यहाँ पर हमारे आंखों के सबसे लास्ट वाला जो भाग है ये अंदर की तरफ, तो वो रेटिना होता है जहाँ पर प्रतिबिंब बनता है। तो इसलिए यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा, रेटिना हो जाएगा, यानी कि प्रतिबिंब आँख के रेटिना पर बनता है। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में किस माध्यम में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है। तो देखिए यहाँ पर पानी का अपवर्तनांक कितना होता है, पानी का अपवर्तनांक 1.33 होता है, और लोहा का कितना होता है बताइए जरा, तो 1.39 होता है, और कांच का अपवर्तनांक कितना होता है, तो कांच का होता है 1.52। यानी कि अगर ये तीनों का याद कर लेते हैं, और यहाँ पर निर्वात का कितना होता है तो 1.0 मतलब लगभग 1 होता है। तो जिसका डेंसिटी कम होगा, ध्यान रखिएगा डेंसिटी मतलब भीड़ यानी कि घनत्व, जिसका घनत्व कम होगा प्रकाश की चाल सबसे अधिक होगी। तो यहाँ पर निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती होगी। क्यों होगी? क्योंकि पानी का अपवर्तनांक कांच के अपवर्तनांक और लोहा के अपवर्तनांक से सबसे कम अपवर्तनांक वाला यहाँ पर निर्वात है, यानी बिल्कुल खाली है, यहाँ पर कोई रुकावट है ही नहीं, इसलिए यहाँ पर प्रकाश की चाल सबसे अधिक होगी। अब बात करते हैं अगला क्वेश्चन। देखिएगा अगला क्वेश्चन भी बहुत ही ज़बरदस्त है। दूरदृष्टि वाला नेत्र साफ साफ देख सकता है, पता है, अगर ध्यान रखिएगा जस्ट अपोजिट जाकर आंसर चुनने की कोशिश कीजिएगा। जिसको निकट दृष्टि दोष होती है वो निकट की ही वस्तु को साफ देख लेता है, लेकिन जिसका दूर दृष्टि दोष होता है ना वो दूर की वस्तु को साफ देख सकता है। तो ये एकदम याद करना बहुत आसान है, यानी कि दूर दृष्टि दोष है तो दूर की वस्तु को साफ देखेगा, इसलिए option B is the right answer. अब बात करते हैं अगला क्वेश्चन। देखिएगा एक अभिसारी किरण पुंज समतल दर्पण पर आपतित होती है, परिवर्तित किरण पुंज होगा। देखिएगा आपतित मतलब आने वाली किरण, परावर्तित मतलब लौटने वाली किरण। तो जाहिर सी बात है कि अगर ये समतल दर्पण है तो जिस एंगल से आ रही है उसी एंगल से वापस भी चली जाएगी, अगर सीधा आ रही तो सीधा जाएगी, टेढ़ा आ रही तो टेढ़ा जाएगी। अब यहाँ पर बोल रहा है कि क्या बोल रहा है, अभिसारी, तो अभिसारी हो या अपसारी, वो जिस एंगल से आएगी उसी एंगल से वापस चली जाएगी। तो जाहिर सी बात है कि अभिसारी, यहाँ पर अभिसारी किरण पुंज है, यानी कि देखिएगा अपसारी में होता यह है ना कि प्रकाश जो है ना अपसरित हो जाती है, यानी बोले तो फैल जाती है, यानी इस तरीके से फैल जाती है, ठीक है ना, प्रकाश फैल गई। लेकिन अभिसारी में क्या होता है ना कि एक जगह आकर मिलती है, ठीक है ना। अपसारी सॉरी यहाँ पर देखिएगा अपसारी में क्या होता है, अपसारी में अपसारी अप औ याद रखिएगा, यानी कि अवतल दर्पण में यहाँ पर देखिए मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश की किरणें यहाँ पर आकर के मिलती है, यानी एक बिंदु पर मिलती है जिसको मुख्य फोकस कहते हैं। तो यहाँ पर आकर मिल रही है कि नहीं मिल रही, लेकिन अभिसारी में क्या हो रहा है, फैलता है, यानी यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर अगर अवतल सॉरी उत्तल दर्पण है तो यहाँ पर प्रकाश की किरणें आएगी फैल जाएगी, प्रकाश की किरणें आएंगी फैल जाएंगी। तो हो क्या रहा है कि एक अभिसारी किरण पुंज जब आ रही है, यानी जी जो अभिसारी किरण पुंज कहीं से भी अगर फैल करके आ रही है, ठीक है ना, यहाँ पर आकर के अगर यहाँ पर समतल दर्पण है, यहाँ पर आ रही है, इस तरीके से आ रही है, इस तरीके से आ रही है, यानी कि यहाँ से अगर ये इस तरह आ रही है, इस तरह आ रही है, या इस तरह आ रही है, इस तरह आ रही है, तो जिस एंगल से आएगी उसी एंगल से वापस जाएगी। इसलिए यहाँ पर अगर अभिसारी किरण पुंज बोल रहा है और समतल दर्पण पर, तो अभिसारी ही आंसर सही होगा, ठीक है ना, समांतर नहीं होगा, अपसारी नहीं होगा, और इनमें से कोई नहीं तो खैर हो ही नहीं सकता क्योंकि इसमें ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसलिए अभिसारी आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर देखिएगा, यदि एक प्रिज्म से एक वर्णिक किरण गुजरे तो इससे क्या नहीं होगा। यहाँ निगेटिव क्वेश्चन पूछ दिया। मान लीजिए कि ये प्रिज्म है, अगर एक वर्ण को गुजारें तो इसका वर्ण विक्षेपण थोड़ी हो सकता है, बिल्कुल वर्ण विक्षेपण नहीं हो सकता है, ठीक है ना। अपवर्तन तो होगा, विचलन भी हो जाएगा, लेकिन वर्ण विक्षेपण नहीं होगा, क्योंकि श्वेत प्रकाश का वर्ण विक्षेपण होता है और श्वेत प्रकाश में सात रंग होते हैं, ठीक है ना, जो उसको किसी प्रिज्म प्रिज्म से होती हुई प्रकाश की किरणों को किसी वर्णपट पर जब उतारा जाता है तो वो सात रंगों में विभक्त होते हुए दिखाई देती है। इसलिए एक रंग का वर्ण विक्षेपण नहीं हो सकता है, होगा तो कभी दो तीन रंगों का ही वर्ण विक्षेपण हो सकता है। इसलिए एकल वर्ण के लिए, एक वर्णी के लिए यहाँ पर वर्ण विक्षेपण नहीं होगा, इसलिए option C is the right answer. अब बात करते हैं अगला क्वेश्चन नौ नंबर, वायु में कांच के उत्तल लेंस। तो देखिए उत्तल लेंस जैसे देखिएगा ना, तो यहाँ वायु में शक्ति होती है, अगर पावर पूछ दे पी बराबर वन बाई एफ होता है, यानी कि उसका देखिए उत्तल लेंस रहेगा तो प्लस डाई आफ्टर में आएगा और अवतल लेंस रहेगा तो माइनस डाई आफ्टर में आएगा। तो ध्यान रखिएगा उत्तल देखते ही आप प्लस डाई आफ्टर लगाइएगा, यानी धनात्मक लगाइएगा, तो option B is the right answer. अब बात करते हैं, देखिएगा यहाँ पर जल की एक गोलीय बूंद में व्यास के अनुदिश आपतित किरण, आपतित मतलब आने वाली किरण, कितनी बार अपवर्तन अपवर्तन होगा। तो यहाँ पर देखिए अगर एक जल की बूंदे है तो एक बार आएगी तो यहाँ पर एक बार एक, यहाँ एक ध्रुव से एक बार अंदर गई तो एक बार यहाँ हो गया, और एक यहाँ से बाहर निकलेगी तो एक बार हो, मतलब एक बार यहाँ हो गया, तो टोटल मिला करके दो बार हो गई, इसलिए option B is the right answer. अब बात करते हैं यहाँ पर देखिएगा स्विच लगाए जाते हैं। अब जाहिर सी बात है कि किसी, मान लीजिए कि कहीं से भी अगर आप एनी सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी अगर दो तार लेकर के आ रहे हैं तो एक मान लीजिए कि पॉजिटिव है और एक निगेटिव है, यानी एक गर्म है और एक ठंडा है, तो जाहिर सी बात है कि ठंडे में तो आप काट करके स्विच नहीं लगाएंगे, गर्म में ही लगाएंगे, यानी कि मेन तार को ही काटेंगे, इसलिए गर्म तार, option C is the right answer, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर जूल प्रति कूलम यानी कि जे बाई सी, ये किसका सूत्र है, ठीक है ना, तो वोल्ट का हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है ना। फिर बात करते हैं अगला तेरह नंबर क्वेश्चन, चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक क्या होता है? तो भाई ये टेस्ला होता है, ये हर साल एग्जाम में पूछा ही पूछा जाता है, इसको वी वी आई समझते हुए, समझ रहे ना, वी वी आई समझते हुए इसको जरूर आप लोग याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न, विद्युत घंटी विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करती है? तो भाई ये जाहिर सी बात है कि बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ये चुंबकीय प्रभाव के कारण ही काम करती है विद्युत घंटी, तभी बजती है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए डायनेमो बदलता है, तो डायनेमो जाहिर सी बात है कि जब हम अपनी मेहनत से जब आ, मोटर को घुमाते हैं ना, तो फिर ये क्या होता है, अपनी मेहनत को यांत्रिक कहेंगे, और ये डायनेमो जब हम लोग अपने हाथ से घुमाते हैं तो यांत्रिक को विद्युत ऊर्जा में बदल देता है, इसलिए option B is the right answer. अब देखिए अगला सवाल, अपवर्तनांक का रंग पर निर्भर करना कहलाता है। अपवर्तनांक का रंग पर निर्भर करना क्या कहलाता है बताइएगा जरा, ये बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है। तो इसको हम वर्ण विक्षेपण कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ण विक्षेपण कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखिएगा जरा। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि एक मोटर कार के पश्चदर्शी यानी पीछे देखने के लिए जो दर्पण प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना, उसमें कैसा प्रतिबिंब दिखता है, कैसा दिखता है बाबू बताइए, आप ही लोग बताइए। तो यहाँ पर सत्रह का सही आंसर हो जाएगा वस्तु से छोटा। अगर वस्तु से बड़ा दिखाई देता तो फिर उस छोटे से ग्लास में हम सभी चीज़ों को नहीं देख सकते थे ना, तो यहाँ पर वस्तु से छोटा हो जाएगा। यहाँ पर देखिए एक विद्युत सेल से धारा प्राप्त करने पर इसके सिरों के बीच विभवांतर का मान होता है, तो जाहिर सी बात है कि 18 का यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, विद्युत वाहक बल से अधिक हो जाता है, ठीक है ना। अगला सवाल देखिएगा, यहाँ एक अवतल दर्पण के ध्रुव एवं फोकस के ठीक मध्य स्थित बीम के लिए आवर्धन होगा, तो आवर्धन क्या होगा भाई बता दीजिए। 19 का बी आंसर हो जाएगा, यानी दो गुना। आवर्धन कभी भी, आवर्धन मतलब क्या होता है, जो बढ़ा चढ़ा करके दिखाए। तो अगर मान लीजिए कि एक अवतल दर्पण है, उसके ध्रुव और फोकस, मान लीजिए कि ये ध्रुव है, ठीक है ना, और इसके यहाँ पर फोकस, और जाहिर सी बात है मुख्य अक्ष समांतर आने वाली प्रकाश की किरणें जिस बिंदु पर मिलती है उसको मुख्य फोकस कहते हैं। तो ध्रुव और फोकस के बीच की जो दूरी है, ठीक है ना, स्थित बीम के लिए अगर यहाँ पर अगर हम बीम को रखते हैं तो उसका आवर्धन क्या होगा, तो इसका दो गुना हो जाएगा, यानी कि अगर मान लीजिए कि एक मीटर है तो दो मीटर हो जाएगा, दो मीटर है तो चार मीटर हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन बी हो जाएगा।
अब यहाँ पर अगला सवाल, जीवाश्म ईंधन के जलने से किनके ऑक्साइड उत्पन्न होते हैं? तो जाहिर सी बात है कि जब जीवाश्म ईंधन यानी कि जो जैविक मटेरियल जलते हैं तो कैसे कैसे गैस निकलते हैं, तो आप बताइए, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, सल्फर निकलेगा, कार्बन निकलेगा, नाइट्रोजन निकलेगा, यानी इनमें से सभी आंसर हो जाएगा। अब आइए अगला सवाल, विद्युत प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या होता है? तो भाई इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ओम मीटर। और ओम मीटर को, ओम को ऐसे दिखाते हैं और मीटर को ऐसे दिखाते हैं, ठीक है ना। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर का एसआई मात्रक क्या कहलाता है? तो 22 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, वेबर कहलाता है। इसको याद कर लीजिएगा बाबू। अब अगला सवाल देखिएगा जरा, सम-, समांग माध्यम से प्रकाश गमन करता है। समांग, समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण समझते हैं। समांगी मिश्रण मतलब, मतलब ऐसा मिलावटी जो मालूम ही ना चले। सपोज मान लेते हैं, <clears throat> हम आपको शॉर्ट्स वीडियो के माध्यम से बताए भी हैं, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा कि होमोजीनियस मिक्सर और हेट्रोजीनियस मिक्सर में क्या अंतर होता है। एक्चुअली क्या होता है ना कि अगर दो पदार्थों को जब हम मिलाते हैं, जैसे मान लीजिए बालू और पानी मिला दे तो बालू थोड़ी सी मान लीजिए उसकी पार्टिकल बड़ी होती है और जल का जो पार्टिकल होता है वो बहुत कम होता है, तो इसलिए उसमें प्रकाश का जो है ना अगर गमन करेगी तो वो हमें माध्यम नहीं समझ में आएगा। लेकिन अगर समांगी मिश्रण होता है तो ये हो गया बालू और पानी आपस में कभी मिल नहीं सकता है, बालू अलग दिखेगा पानी अलग दिखेगा। लेकिन अगर हम मान लेते हैं कि सपोज मान लीजिए कि पानी रखे हैं एच टू ओ जल, और इसमें थोड़ी सी डिटॉल मिला देते हैं तो मालूम ही नहीं चलेगा कि डिटॉल में पानी मिला है कि पानी में डिटॉल मिला हुआ है, मतलब कि लगेगा कि ये डिटॉल है या कोई लिक्विड है। तो ये एक समांगी मिश्रण हो गया, ठीक है ना। या पानी में मान लीजिए चीनी ही मिला दिए तो पीने के बाद मालूम चलेगा कि हाँ ये मीठा है, इसका मतलब कि इसमें चीनी मिलाया गया होगा। तो ऐसा मिश्रण जो बिल्कुल समान यानी समान पार्टिकल में मिले उसे समांगी मिश्रण कहते हैं, और उसमें प्रकाश का माध्यम आसानी से दिखाई देता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि समांग माध्यम से प्रकाश गमन करता है, तो यहाँ सही उत्तर हो जाएगा सरल रेखा में, यानी कि एक समान रेखा में, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा अगला प्रश्न, यदि एक प्रिज्म से एक वर्णी किरण गुजरे तो इसका क्या नहीं होगा? तो इससे पहले वाला क्वेश्चन ही फिर दोहरा दिया है तो इसका वर्ण विक्षेपण हो जाएगा। चलिए बिना देर के हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर भी इसको याद ही कर लीजिएगा, इसमें कोई ट्रिक व्रिक काम नहीं करने वाला है। देखिएगा, प्रत्येक इलेक्ट्रॉन पर ऋणात्मक आवेश होता है, कितना होता है भाई? तो 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। 25 का सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा। अब बात करते हैं अगला प्रश्न, 26 नंबर प्रश्न को देख लीजिए। एक घोल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, घोल का पीएच मान क्या हो सकता है? भाई ये तो बहुत ही बच्चों वाले प्रश्न पूछ दिया। आप लोग 6 7 8 9 से पढ़ते आ रहे हैं कि जो नीला को देखिएगा, जो नीला को लाल कर दे, यानी कि रिजल्ट क्या आ रहा है? लाल। तो लाल मतलब आग, और आग मतलब समझ लीजिएगा वो अम्ल ही हो सकता है, ठीक है ना, वो हो सकता है नहीं, होता ही है। और जो लाल को नीला कर दे यानी कि यहाँ पर बचने की चांसेस, लाल मतलब खतरनाक नहीं, अब यहाँ पर बचने वाली चांसेस दिख रहे हैं, यानी नीला, यानी कि ये क्षारीय होता है। और हमारे पेट में जब अम्ल बनता है तो खट्टी खट्टी ढकारें आती है, मतलब आप समझ ही सकते हो, ठीक है। तो एक घोल जो नीले लिटमस पत्र को लाल कर दे तो लाल से क्या याद आना चाहिए, अम्ल, और अम्ल का पीएच मान जीरो से सात के बीच में होता है। तो इसमें देख लीजिए कौन जीरो से सात के बीच में है, तो सबसे कम दो है, तो यही हम लगा देंगे ऑप्शन ए, ठीक है ना। अब आइए लोहे की परमाणु संख्या, ये भी तो बच्चों वाली क्वेश्चन पूछ दिया। अगर एक से लेकर के तीस तक अगर आपको याद है तो जाहिर सी बात है लोहे की परमाणु संख्या अगर आप लगाएंगे तो लोहे के परमाणु संख्या छब्बीस लगा देंगे, यानी कि सत्ताईस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। आइए अगला प्रश्न जरा देख लेते हैं। सल्फर परमाणु की बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है कितना होती है भाई? तो सल्फर की परमाणु संख्या कितनी होती है आप गिन लीजिए। नियान का दस होता है तो neon sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, यानी कि सोलह होता है। देखिए मैं आपके सामने गिन कर दिखा दिया, यानी मेरे को भी याद है आपको भी याद होना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए सल्फर का कितना होता है सोलह। अब इसको सजाइए कक्षा के अनुसार, पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरी कक्षा में आठ और तीसरी कक्षा में आठ, तो दो आठ दस आठ अठारह हो जा रहा है ना, नहीं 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 यहाँ पर आठ नहीं, यहाँ पर छः सजाइए, तो दो आठ दस, तो बाहरी कक्षा में कितने हो रहे हैं छः, तो जाहिर सी बात है कि छः आंसर हो जाएगा, यानी कि option C is the right answer. चलिए अगला प्रश्न जरा देख लीजिए। एल्युमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाने की प्रक्रिया कहलाती है, एनोडाइजिंग कहलाती है, एनोडीकरण कहलाती है। तो अब यहाँ पर आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। कौन सा कार्बन यौगिक सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? देखिएगा संतृप्त और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन पढ़े होंगे, यानी कार्बन एवं इसके यौगिक नाम का जो चैप्टर है ना उसमें संतृप्त हाइड्रोकार्बन वो होता है जिसका एकल बंध होता है, लेकिन जिसका डबल और ट्रिपल बंध होता है ना वो क्या होता है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के दो मोड होते हैं, यानी कि एक डबल बॉन्ड वाला बनाता है और एक ट्रिपल बॉन्ड वाला बनाता है। लेकिन संतृप्त हाइड्रोकार्बन हो गया एकल बॉन्ड वाला। तो यहाँ पर सी टू एच फोर एक ऐसा यौगिक है जिसमें ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड बनने की चांसेस दिख रही है, मतलब हम बनाकर देखेंगे तब ये आप लोग बना लीजिएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर सी डबल बॉन्ड सी और यहाँ पर लगा लीजिए हाँ डबल बॉन्ड बन रहा है, इसका मतलब कि यही हो जाएगा, हो नहीं जाएगा मतलब होता है, होगा ही होगा, यही होगा। तो कौन सा कार्बन यौगिक सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? तो तीस का सही उत्तर हो जाएगा option C, C two H four, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिएगा विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या है? तो भाई विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र होता है C A O C L two. देखिएगा जि, जिसमें गोल का मुंह वाला दिखाई देगा ना तो समझिए ये क्या है, मतलब विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र है। विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र ऑप्शन बी हो जाएगा C A O C L two, calcium oxychloride. अब आइए बात करते हैं अगला प्रश्न, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहा जाता है? भाई रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभि भाग, अभि, रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को अभिकारक कहते हैं, यानी जो पार्टिसिपेंट होता है, जो भाग लेता है ना, उसको अभिकारक केमिस्ट्री की भाषा में, और उससे जो उत्पाद बनता है, सपोज मान लीजिए कार्बन और ऑक्सीजन मिलकर के क्या बना दिया, कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये कार्बन और ऑक्सीजन क्या हो गए, अभिकारक हो गए, और इससे बने पदार्थ क्या कहलाएंगे, उत्पाद कहलाएंगे, यौगिक कहलाएंगे, ठीक है ना। ये हम शॉर्ट्स वीडियो के माध्यम से भी आपको समझा दिए, इसलिए इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा बताइए। तो भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहलाते हैं, अभिकारक, यानी ऑप्शन बी हो जाएगा। अब अगला प्रश्न जरा देख लीजिए, टूथपेस्ट जो हम लोग टूथपेस्ट इस्तेमाल करते हैं वो कैसा होता है, क्षारीय होता है कि अम्लीय कि उदासीन कि इनमें से सभी, तो भाई ये क्षारीय होता है। अगला प्रश्न यहाँ पर देख लीजिएगा, निम्नलिखित में कौन कार्बोक्सिलिक समूह है, तो कार्बोलिक कार्बोक्सिलिक समूह जो होता है ना वो होता है bond C double O H, option C is the right answer. अब आइए बात करते हैं निम्नलिखित में किसके कारण अम्ल वर्षा होती है, तो भाई यहाँ पर अम्ल वर्षा की बात करेंगे तो NO2 के और SO2 ये दो जिम्मेदार होते हैं, तो यहाँ पर SO2 दिया है दिया है ऑलरेडी, तो 35 का सी आंसर हो जाएगा, 35 का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा बाबू। अगला प्रश्न देखिएगा, निकल की परमाणु संख्या, तो भाई निकल की परमाणु संख्या आपका हो जाएगा 28, ऑप्शन बी, ये याद करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए दो हाथ का क्वेश्चन दे दे, ये चार हाथ का, उससे आपको डरने की जरूरत नहीं है। देखिए क्वेश्चन में बड़ा लॉजिक होता है। देखिए एक जांच परख नली में, एक जांच परख नली में लिए गए विलयन में एक लोहे के कील यानी कि एफी का कील डुबाया जाता है, समझिएगा जरा ध्यान से। आधे घंटे के बाद यह देखा गया कि विलयन का रंग परिवर्तित हो चुका है, मतलब किसमें डुबाया गया है भाई, लोहे की कील को डुबोया गया है। आधे घंटे बाद देखा गया उस जांच परख नली में विलयन था, यानी कि एक जांच परख नली में लिए गए विलयन के एक लोहे की कील को डुबाया जाता है, यानी विलयन में किसको डुबाया जा रहा है, लोहे की। तो जाहिर सी बात है कि जब हम ऑप्शन में देखेंगे जहां एफ ही वहां लगा देंगे। अब बताइए जिंक तो होगा नहीं, कॉपर तो होगा नहीं, अल्युमिनियम तो होगा नहीं, एफ ही यहीं दिख रहा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फेरस सल्फेट, यानी option C is the right answer. अब आइए एथेनॉल को सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four के साथ गर्म करने पर निम्नलिखित में से कौन सी गैस बनती है, यानी कौन सा गैस निकलती है, तो 38 का सही उत्तर हो जाएगा option D C two H four, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए जरा, हीरा निम्नांकित में किस तत्व का अपरूप है, तो भाई ये बच्चों वाली क्वेश्चन पूछ दिया है, ऑप्शन डी। मतलब आपका बोर्ड एग्जाम है ना, मतलब अगर इस तरीके का क्वेश्चन रह जाएगा ना तो फिर आपको एक भी क्वेश्चन को छोड़ कर नहीं आना है, सब बना कर आना है। एक ग्राम सोने में सोने से कितना लंबा तार बनाया जा सकता है, यानी एक ग्राम अगर सोना है ए you gold, ठीक है ना, तो कितना खींच करके लंबा तार बनाया जा सकता है, तो दो मीटर, ऑप्शन ए, ठीक है। यहाँ पर देखिए निम्नांकित यौगिकों में से कौन जल में विलय है, कौन जल में विलय है जी, तो ग्लूकोज है, ठीक है ना। बेंजीन तो घुलेगा नहीं, मीथेन नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं, तो ग्लूकोज ही है, ठीक है ना। अब आइए बात करते हैं यहाँ पर निम्नांकित में कौन अमलगम है, यानी अम्ल की नेचर की है, तो यहाँ पर हो जाएगा सोडियम और एच जी यानी कि चांदी, ठीक है ना। अब आइए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, एथिलीन का आईयूपीएसी नाम क्या है? तो एथिलीन का आईयूपीएसी नाम आपका हो जाएगा सही उत्तर एथीन हो जाएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न जरा देखिएगा, यहाँ पर ब्यूटेनोन का अणुसूत्र सी एच, ब्यूटेनोन का अणुसूत्र सी फोर एच एट, उसमें ऑक्सीजन भी जोड़ दिया है, इसका क्रियाशील समूह क्या है? तो भाई एल्कोहलिक हो जाएगा, ठीक है ना। ऑक्सीजन मतलब अगर जुड़ गया तो एल्कोहलिक हो जाएगा, वो कीटोनिक नहीं हो पाएगा और एल्डिहाइडिक नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। अब आइए देखते हैं अगला प्रश्न, एल्काइन में दो कार्बन परमाणुओं के बीच कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं? भाई एल्कीन में एक होता है, एल एल्कीन में एक होता है, आ, उसके बाद से आ, एक मिनट रुक जाइए, सॉरी, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को थोड़ा सा एक बार फिर से एक मिनट देखते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए एल्काइन में दो कार्बन परमाणुओं के बीच कितने सहसंयोजी बंधन होते हैं? तो हम आपको सिखा दें, यहाँ पर एक होता है एल्केन जिसमें सिंगल बॉन्ड होता है, एक होता है एल्कीन, जरा ध्यान से समझिएगा, जिसमें डबल बॉन्ड होता है, और एक होता है एल्काइन, क्या होता है, एक होता है एल्काइन जिसमें ट्रिपल बॉन्ड होता है। तो ये बोल रहा है एल्काइन में, तो एल्काइन में अब यहाँ पर देख लीजिए एल्केन में सिंगल बॉन्ड होगा, इसमें डबल बॉन्ड होगा और इसमें ट्रिपल बॉन्ड होगा, तो ट्रिपल बॉन्ड वाला ही होगा सही उत्तर। तो एल्काइन में दो कार्बन परमाणुओं के बीच कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं? तो भाई जाहिर सी बात है कि ऑप्शन बी ही होगा, यानी कि option B is the right answer, यानी 45 से क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अब आइए अगला प्रश्न देखते हैं, सिनेबार किस धातु का अयस्क है? तो 46 का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी एच जी, ठीक है ना। अब आइए बात करते हैं अगला प्रश्न, सल्फाइड अयस्क का सांद्रण निम्नांकित में किस विधि द्वारा होता है सल्फाइड का? तो यहाँ पर देखिए सैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी फेन उत्प्लान विधि। इसको तो एकदम बिल्कुल याद कर लीजिए, ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। यहाँ देखिए जल के वैद्युत अपघटन में कैथोड सी प्लस याद रखिएगा, ए माइनस याद रखिएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए कैथोड पर कौन सी गैस मुक्त होती है? तो जाहिर सी बात है कि कैथोड पर जाहिर सी बात है प्लस वाले ही आएंगे, तो यहाँ पर हाइड्रोजन आ जाएंगे, तो 48 का सही उत्तर हो जाएगा हाइड्रोजन, ठीक है ना। अब आइए उनचास नंबर प्रश्न यानी 49, निम्नांकित में कौन सा तत्व सबसे अधिक आधुतवी मतलब आधुतई मतलब बोले तो अधात्विक गुण वाला है, ठीक है ना, नॉन मेटालिक है जो, ठीक है ना, नॉन मेटालिक नेचर के कौन सा तत्व है इसमें जो दिए गए ऑप्शन है, तो क्लोरीन है कि नाइट्रोजन है कि फास्फोरस है कि सल्फर है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उनचास का बी नाइट्रोजन, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा कि अधातु की पहचान करना है तो जिसके बाहरी को, कोश में पाँच छः सात इलेक्ट्रॉन बचे तो समझ लेना कि अधातु है, और जिसके बाहरी कोष में एक दो तीन इलेक्ट्रॉन बचे तो वो क्या हो जाएंगे, वो धातु हो जाएंगे, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखें, नीला थोथा बोले तो तूतिया का रासायनिक सूत्र क्या है? तो भाई मेरे इसका हो जाएगा सही उत्तर C U S O four five H two यानी कॉपर सल्फेट, ठीक है ना। ये option B is the right answer, पचास का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब आइए बात करते हैं यहाँ पर अगला प्रश्न, प्रदूषण मुक्त ऊर्जा स्रोत है। प्रदूषण मुक्त यानी जिसे प्रदूषण मिले ही नहीं, तो सौर ऊर्जा हो ही जाएगा, पवन ऊर्जा हो ही जाएगा, जल विद्युत ऊर्जा हो ही जाएगा, इसलिए option D is the right answer. अगला प्रश्न जरा देखिएगा, निम्नांकित में किस हाइड्रोकार्बन में कार्बन कार्बन परमाणु के बीच तीन आबंध होते हैं? किस में होंगे जी भाई? तो सबका निकालना पड़ेगा। मान लीजिए कि ये सी थ्री एच एट है, तो अगर निकालेंगे तो बहुत समय लग जाए, जैसे कि कार्बन तीन गो है तो लगाओ, फिर इसके साथ लगाओ, ठीक है ना, तो छः इधर हो गई है, तो ये तो होगा नहीं, इसमें तो सिंगल बॉन्ड बन रहा है, यानी तीन आबंध वाला, तो जाहिर सी बात है कि फिफ्टी टू का बी आंसर हो जाएगा, यानी सी थ्री एच फोर, ठीक है ना, यानी कि कार्बन यहाँ पर कार्बन कार्बन, ठीक है ना। अब यहाँ पर यहाँ पर बोल रहा है, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर सॉरी रुकिए मैं बनाकर दिखा ही देता हूँ। एक्चुअली कार्बन कार्बन और यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड कार्बन। अब यहाँ पर बोल रहा है चार गो हाइड्रोजन को सजाने के लिए, तो यहाँ पर सजा दीजिए और एक यहाँ पर, तो दो दो चार दो छः दो आठ, तो यहाँ पर भी ये नहीं होगा, यहाँ पर हो जाएगा, यानी यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर, यानी देखिए चार गो हाइड्रोजन सज गया कि नहीं सज गया, ठीक है ना। तो यहाँ पर तीन आबंध बन गया कि नहीं बन गया, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन कौन हो जाएगा, फिफ्टी टू का ऑप्शन बी हो जाएगा, सी थ्री एच फोर। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं, ठीक है ना। निम्नांकित में कौन सा यौगिक एरोमेटिक यौगिक है? तो 53 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी बेंजीन, ठीक है ना। अगला प्रश्न, उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण क्या कहलाते हैं भाई? तो बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछ दिया मेरे बाबू, ये साबुन कहलाते हैं, ठीक है ना। आइए यहाँ पर देखिए, एक कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो भाई टू एन स्क्वायर हो सकती है, ठीक है ना। अब आइए बात करते हैं, यहाँ पर देखिए साइटोन का आकार होता है भाई, ताराकार होता है साइटोन, ठीक है ना, ठीक है ना, साइटोन और डेंड्रॉन होता है, ठीक है ना। तो जो इस तरीके से बनाया ना, इस तरीके से, तो ये क्या हो गया, ये ताराकार बन गया कि नहीं बन गया, इसलिए option A is the right answer, ठीक है ना। बात करते हैं निम्नांकित में कौन एक पादप हार्मोन नहीं है, पादप हार्मोन नहीं है, तो यहाँ पर ये साइटोकाइनिन है, एथिलीन है, ऑक्सीन है, ऑक्स, ऑक्सीटोनिन, ऑक्सीटोसिन नहीं है, तो संतावन का option A is the right answer. अब बात करते हैं अगला प्रश्न, यूरिया रक्त में कहाँ प्रवेश करता है? तो जाहिर सी बात है यूरिया रक्त में जहाँ प्रवेश करता है उसका नाम है अंठावन का आपका ऑप्शन आ, क्या बता दें, मतलब इसका ऑप्शन बी होगा, यकृत होगा।
निम्नलिखित में कौन किसी पारिस्थितिकी तंत्र का एक जैव घटक हो सकता है? हो सकता है, देख रहे हैं ना, क्वेश्चन भी पूछ रहा है और डाउट भी में भी डाल रहा है, ठीक है ना। तो उनसठ का सही आंसर आप लोग लगा दीजिएगा कि कवक हो सकता है। क्यों हो सकता है भाई, देख लीजिएगा, पारिस्थितिकी तंत्र में जैव घटक यानी जो लिविंग थिंग है, तो तापमान तो होगा नहीं, वायु तो होगा नहीं, मृदा तो होगा नहीं, भाई कवक के अंदर ही जान पाई जाती है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न, नर युग्मक तथा मादा युग्मक के संयोजन से निषेचन कहलाता है, लेकिन इसमें जो ऑप्शन दिया है उसमें जाइगोट दिया है, तो ऑप्शन हम बी के साथ ही जाएंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है बाबू, पादप पादप अपशिष्ट संचित रहते हैं, ठीक है ना। पादप अपशिष्ट संचित रहने, पादप का जो अपशिष्ट पदार्थ है वो कहाँ पर संचित होते हैं भाई, तो इकसठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। इनमें सभी पत्तियों में भी रह सकते हैं, कोशिका रिक्तिकों में भी हो सकते हैं, छाल में भी हो सकते हैं, तो इकसठ का डी हो जाएगा। अगला प्रश्न, सामान्य अनुशिथिलन रक्त दाब होता है, यानी आप प्रेशर देखे होंगे, मनुष्य का प्रेशर मापा जाता है एक सौ बीस बाई अस्सी होता है। तो एक होता है जैसे कि एक होता है मतलब कि ऊपर वाला जो बोलते हैं ये अनुशिथिलन है, जैसे इंग्लिश में अगर आप देखिएगा ना तो एक होता है डायस्टोलिक है, है ना, तो ये पूछ रहा है अनुशिथिलन यानी कि नीचे वाला पूछ रहा है, तो ये ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है ना। और ऊपर वाला पूछता ना तो एक सौ बीस हो जाता, लेकिन यहाँ पर पूछ रहा है अनुशिथिलन, ठीक है ना, तो अनुशिथिलन हो जाएगा option D is the right answer, ठीक है ना। अगर बात करते हैं अगला प्रश्न, मनुष्य, बिल्ली तथा चमगादड़ के अग्रपाद, अग्रपाद यानी कि जो आगे वाला हिस्सा है, तो वो समजात होंगे समजात होंगे कि असमजात होंगे। तो यहाँ पर देखिए मनुष्य, बिल्ली, चमगादड़, इनका जो पैर होता है ना देखिएगा एक समान होता है, लेकिन भले काम अलग अलग होते हैं, तो इसलिए समजात अंग हो जाएंगे, ऑप्शन बी। अब आइए अगला प्रश्न जरा देखते हैं। पादप में फ्लोएम उत्तरदायी है, पादप में फ्लोएम उत्तरदायी, याद रखिएगा फ्लोएम से फल याद रखिएगा, फ्लोएम से क्या याद रखिएगा, फल। और फल जाहिर सी बात है कि वो हमारे लिए और आपके लिए भोजन के ही समान है, तो इसलिए ये क्या करता है, फ्लोएम जो है ना भोजन का संवहन कराता है, ठीक है ना। और पौधों में भी फ्लोएम भोजन के ही संवहन कराता है। और जाइलम क्या करता है, जल का संवहन कराता है। तो जल जाइलम एक जैसा मिलता जुलता नाम है, तो जल से जाइलम याद रखिएगा और फ्लोएम से फल याद रखिएगा, भोजन याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा जरा, एक वयस्क मनुष्य के कितने दांत होते हैं? ये तो भाई फोर फाइव क्लास का क्वेश्चन पूछ दिया भाई, ये थर्टी टू होते हैं, ठीक है ना। अब बात करते हैं एंड्रोजन क्या है। एंड्रोजन क्या है भाई, एंड्रोजन, ठीक है ना। तो एंड्रोजन ये हो जाएगा आपका छियासठ का सही उत्तर, बताइए जल्दी फटाफट, हम जब तक कि इंतज़ार कर रहे हैं। छियासठ का सही हो जाएगा बाबू मादा लिंग एंड्रोजन। और एस्ट्रोजन और एंड्रोजन देख रहे हैं ना कैसे पूछता है, तो यहाँ पर एंड्रोजन पूछ रहा है, अंडे वाली बात पूछ रहा है, तो यानी मादा में ही अंडे का निर्माण होता है, इसलिए मादा लिंग हार्मोन कहलाएगा, ठीक है ना। बात करते हैं अगला प्रश्न, न्यूरॉन का वह हिस्सा जहां जानकारी हासिल की जाती है, भाई जहां से जानकारी हासिल की जाती है, तो सड़सठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी डेंड्राइट, यानी कि सबसे अगला यानी मुख्य सिरा ही कहा जा सकता है, जहां से क्या किया जाता है, इंफॉर्मेशन को गेन किया जाता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, डेंड्राइट्स कहते हैं, ठीक है। बात करते हैं अनुवांशिकता का सिद्धांत किसने दिया। भाई अनुवांशिकता का सिद्धांत प्रस्तावित करने वाला व्यक्ति का नाम है Gregor John Mendel, option C is the right answer. फिर बात करते हैं प्रकाश संश्लेषण की प्रकाश अभिक्रिया निर्भर करती है। भाई किस पर निर्भर करती है प्रकाश संश्लेषण की, यानी फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस कब संपन्न होगी, तो तब होगी जब जल होगा, क्लोरोफिल होगा और सूर्य की रोशनी होगी, यानी इनमें से सभी, option D is the right answer. बात करते हैं अगला प्रश्न सत्तर नंबर, यानी कि गुर्दे में उत्पादित मूत्र मूत्राशय में जाता है, तो भाई किस किस हिसाब से जाता है, तो भाई मूत्रवाहिनी से मूत्र सॉरी मूत्र मार्ग से मूत्रवाहिनी से होते हुए जाता है, तो यहाँ पर सत्तर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। सत्तर का ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, यानी option C is the right answer. अब बात करते हैं अगला प्रश्न, बहुत ही जानदार और शानदार क्वेश्चन है, ठीक है ना। रक्त क्या है, ठीक है ना, रक्त क्या है भाई, तो इकहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी ऊतक है, ये एक टिश्यू है, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए फूल में नर प्रजनन अंग है, क्या है बताइएगा। फूल में नर, नर हो गया पुरुष और मादा हो गया क्या जी, स्त्री, तो जाहिर सी बात है कि बहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। देखिएगा नर प्रजनन, नर से हो गया पुरुष और पुरुष से याद रखिएगा पुंकेसर, देख रहे हैं ना नाम मिलता जुलता है कि नहीं है, नर से पुरुष याद रखिएगा और पुरुष से पुंकेसर याद रखिएगा, ठीक है ना। अब आइए यहां पर बात करते हैं तिहत्तर नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक किसने लिखी है, तो भाई चार्ल्स डार्विन ने लिखा है, option C is the right answer. अगला क्वेश्चन, मानव आहार नाल का सबसे लंबा भाग, तो ध्यान रखिएगा सबसे लंबा भाग क्या हो सकती है, दिए गए ऑप्शन के अनुसार छोटी हो सकती है, छोटी आंत हो सकती है, ठीक है ना। चौहत्तर नंबर का सही उत्तर ऑप्शन सी, सबसे छोटी, देख रहे हैं ना, मानव आहार नाल का सबसे लंबा भाग क्या है, छोटी आंत है, ठीक है ना। और सबसे लंबी कोशिका क्या है, न्यूरॉन है, ठीक है ना। अब आइए बात करते हैं निम्न में से कौन मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। मादा जनन तंत्र, ध्यान से सुनिएगा, मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है पूछ रहा है, तो पचहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी शुक्रवाहिका। शुक्रवाहिका तो भाई ये मेल प्रोडक्ट है ना, तो हम शुक्रवाहिका को काट देंगे, यानी कि यही होगा, यानी कि ये नहीं है, ठीक है ना। अब बात करते हैं अगला प्रश्न, किस जीव में हीमोग्लोबिन नहीं होता है? तो भाई मनुष्य में होता है, पंछी में होता है, यानी मक्खी में नहीं होता है, यानी छोटे छोटे जीवों में नहीं होता है, ठीक है ना। तो option A is the right answer. बात करते हैं अगला प्रश्न, मनुष्य में श्वेत रक्त कोशिकाओं की जीवन अवधि कितनी होती है? तो भाई वो बारह से बीस दिन होती है श्वेत रक्त की, और आ, लाल रक्त की कितनी होती है, एक सौ बीस दिन उसका जीवन काल होती है, ठीक है ना।
चलिए तो सतहत्तर का क्या हो जाएगा आपका बाबू, डी हो जाएगा। अब देखिएगा अगला प्रश्न देखिएगा, प्रसिद्ध पुस्तक द माइक्रोग्राफिया किनके द्वारा लिखी गई है? तो बता दीजिए ये किसके द्वारा लिखी गई है। माइक्रो, याद रखिएगा माइक्रो, माइक्रोस्कोपिक से रिलेटेड जो भी बातें होती है ना, ये बेचारे रॉबर्ट हुक के नाम जाती है, ठीक है ना। तो अठहत्तर में आप रॉबर्ट हुक का नाम ले लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, पौधों और पशुओं की कोशिकाओं का वैज्ञानिक अध्ययन क्या कहलाता है? ठीक है ना, तो उनासी का सही उत्तर हो जाएगा कोशिका विज्ञान कहलाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिएगा पौधों में भोजन किस रूप में जमा होता है, ठीक है ना, तो अस्सी का सही उत्तर हो जाएगा। ये लास्ट क्वेश्चन है, आप लोग बता दीजिए, हम चाहते हैं कि कमेंट में बताइए, लेकिन छोड़िए अब मैं क्यों देखने जाऊं कि आप लोग कमेंट में मतलब जवाब दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं। फिलहाल मैं बता दे रहा हूं, लेकिन आप लोग हर एक क्वेश्चन को सही आंसर करके हमारे बताने से पहले चल करके माने आगे बढ़ करके दिखाइए, ताकि हमको लगे कि हाँ आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। फिलहाल अगर आप हमारे वीडियो को देख रहे होंगे ना, तो शुरू से लेकर अंत तक देखते देखते और हर जो है ना क्वेश्चन के साथ कमेंट बॉक्स को खाली मत छोड़िए, हर एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना आप कमेंट बॉक्स में डालते जाइए। इससे क्या होगा ना कि जब आप डालते जाएंगे ना, वीडियो चलाएंगे और क्वेश्चन को देखते ही, और जब आप क्या करेंगे कमेंट बॉक्स में लिखते जाएंगे, पहला का ए, दूसरा का बी, तीसरा का सी, चौथा का ए, मतलब इस तरीके से डालते जाएंगे ना, तो हमें भी लगेगा कि चलिए भाई आप हमारे वीडियो को देख करके आपकी तैयारी बहुत अच्छी है, इसलिए आप सभी क्वेश्चन को हमारे बताने से पहले दिए हैं। अगर डाउट हो तो फिर हम बताए हैं जो आंसर, उसके साथ आप मिला लीजिए। तो चलिए अस्सी का सही आंसर क्या हो जाएगा, पौधों में भोजन किस रूप में जमा होता है, तो बता दीजिए अस्सी का बी हो जाएगा, स्टार्च के रूप में। तो यहाँ होता है आपका पूरा का पूरा Bihar Board ने जो official model paper जारी किया है उसका पूरा का पूरा ऑब्जेक्टिव समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।